DAV class seven maths chapter seven linear equations in one variable की brain teaser की एक्सरसाइज का question नंबर वन है। Tick the correct option. Correct option को हमने टिक करना है। हमें दे रखा है x plus x plus x plus x, ये किसके इक्वल होगा? तो ये तो बिल्कुल सिंपल है, one x plus one x plus one x plus one x, ये कितना हो जाएगा? फोर एक्स हो जाएगा। तो हमारा जो आंसर है इसका होगा सेकंड, ठीक है, ऑप्शन वाला था। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका पार्ट बी है फर्स्ट का, nine z plus seven minus five into two z minus three plus three into two z plus three, ये किसके इक्वल होगा ये हमें बताना है। चार ऑप्शन हमें दिए हुए हैं, वन टू थ्री और फोर। इन चार ऑप्शन में से इसका क्या आंसर होगा? तो इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व कर लेते हैं। हमारे पास है nine z plus seven bracket minus five into two z minus three plus three into two z plus three. इसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा, तो सॉल्व करते हैं। चलो इसको देखो, ये तो ऐसे ही रहेगा नाइन जेड प्लस सेवन। अब इसकी ब्रैकेट हमें खोलनी पड़ेगी, माइनस फाइव को टू से करेंगे, टू जेड से करेंगे तो five two z ten, ten z आ जाएगा, मल्टीप्लाई जब हमने की माइनस फाइव की टू जेड से। अब माइनस फाइव की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से करेंगे तो माइनस माइनस की मल्टीप्लाई होती है प्लस, और फाइव थ्री जा फिफ्टीन। इसको हमने ब्रैकेट रिमूव कर ली। ऐसी ये वाली ब्रैकेट रिमूव करेंगे, थ्री प्लस थ्री की मल्टीप्लाई टू जेड से करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स जेड आ जाएगा। ऐसी जब थ्री की मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे प्लस के थ्री से, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, हमने ब्रैकेट को रिमूव कर लिया। अब जो लाइक टर्म है उनको इकट्ठा कर लेंगे हम, तो नाइन जेड है और सिक्स जेड है और माइनस का टेन जेड है। नाइन जेड है प्लस सिक्स जेड है और माइनस का टेन जेड, इनको इकट्ठा लिख लिया हमने। और हमारे पास क्या है, प्लस का सेवन है, प्लस का फिफ्टीन है और प्लस का ही नाइन है, ठीक है। चलो अब करते हैं इसको आगे। नाइन जेड और सिक्स जेड फिफ्टीन जेड, ठीक है, फिफ्टीन जेड में से टेन जेड माइनस होंगे तो क्या बचेगा, फाइव जेड बचेगा हमारे पास, ठीक है। नाइन जेड और six z fifteen z, fifteen z में से टेन जेड माइनस होंगे तो फाइव जेड बचा। और जब इन तीनों को प्लस हमने किया तो हमारे पास क्या आया, फिफ्टीन और plus seven, fifteen plus seven twenty two, twenty two में नाइन ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस का थर्टी वन।
तो ये हमारा क्या आया, आंसर आया। अब आप देख लो कौन सा ऑप्शन ठीक है। तो ऑप्शन हमारा जो है फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वो इसका आंसर है। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका सी पार्ट है, if four x minus three is equal to twenty one, four x minus three is equal to twenty one equation दे रखी है और हमें वैल्यू फाइंड करनी है थ्री एक्स माइनस फाइव की। यानी कि पहले हम जो हमें गिवन है उससे हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे और फिर जो हमें फाइंड आउट करना है उसमें रख देंगे। तो हमें गिवन है four x minus three is equal to twenty one, इससे हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे सबसे पहले। तो फोर एक्स को यहीं रहने देंगे, जो माइनस का थ्री है जब इक्वल के उधर जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस का थ्री, तो ट्वेंटी वन प्लस थ्री, तो four x is equal to twenty one plus three हो जाएगा ट्वेंटी फोर। फोर मल्टीप्लाई कर रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा तो डिवाइड कर देगा, तो एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फोर बाई फोर, और जब ट्वेंटी फोर को फोर डिवाइड करेगा तो आएगा सिक्स। तो हमने एक्स की वैल्यू निकाल दी। अब इसने क्वेश्चन में हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, थ्री एक्स माइनस फाइव की वैल्यू निकालनी है। तो इसमें पुट कर देंगे, putting putting x is equal to six, ठीक है, इसमें रख देंगे जो हमें एक्सप्रेशन दिया है। तो क्या x की जगह आप रखेंगे six, three into six, three x था तो three into six minus five, three six जा होता है एटीन, एटीन में से फाइव माइनस होंगे तो बचेगा हमारे पास थर्टीन। ये हमारा क्या है, आंसर है। अब ऑप्शन में हम देख लेंगे क्या है। ऑप्शन में जो हमारे पास है वो है ऑप्शन थर्ड इसका, ठीक है, आंसर है थर्टीन। क्वेश्चन नंबर डी है इसका, हमें दे रखी है which of the following is a solution of the equation. ये हमें इक्वेशन दे रखी है three x minus seven is equal to seven minus four x, ठीक है, और ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, एक्स की वैल्यू दे रखी है, इसमें से कौन सी एक्स की वैल्यू ठीक है, यानी कि हमारा आंसर है, इसका SOLUTION है। तो इसको हम सोल्व कर लेंगे। Three x minus seven is equal to seven minus four x, x की वैल्यू निकालेंगे, एक्स एक्स वाले एक तरफ ले लेंगे, थ्री एक्स है, फोर एक्स इधर इक्वल के इधर माइनस हो रहा है तो इधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा जब, और सेवन इधर माइनस हो रहा है जब इक्वल के उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस। तो three x plus four x ये हो जाएगा सेवन एक्स, और सेवन सेवन हो जाएगा फोर्टीन। तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, सेवन मल्टीप्लाई कर रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा डिवाइड कर देगा, जब फोर्टीन को सेवन डिवाइड करेगा तो कितना आएगा टू, यानी कि हमारा आंसर क्या आया टू। तो ऑप्शन में टू कहाँ पे है, जो ये थर्ड वाला जो ऑप्शन है ये हमारा ठीक है। अब इसका हम नेक्स्ट पार्ट देखते हैं।
अब ई पार्ट है x is equal to five is a solution of the equation. अब वैल्यू दे रखी है, SOLUTION दे रखा है, क्या है, फाइव है SOLUTION, और इनमें से किसका है, फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है, इनमें से किसका ये SOLUTION है। तो इसको करने का तरीका, एक तो इसका आप चारों का इक्वेशन को सोल्व करो, और दूसरा तरीका क्या है, आपने लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में रख के देखना है। अगर left hand side right hand side के इक्वल हो जाती है तो वो उसका SOLUTION होगा। जैसे कि, अ, हमारे पास ये पार्ट वन है, पार्ट वन है three by five x minus six is equal to three. तो हमारे पास लेफ़्ट हैंड साइड क्या है इसकी, लेफ़्ट हैंड साइड है हमारे पास three by five x minus six. तो एक्स की वैल्यू क्या रखनी है, एक्स की वैल्यू रखनी है हर एक में फाइव, तो एक्स की वैल्यू फाइव रखेंगे तो three by five into five minus six, five से फाइव कैंसिल हो गया, थ्री माइनस सिक्स यानी कि क्या आएगा माइनस थ्री। लेफ्ट हैंड से, लेफ्ट हैंड साइड क्या आई, माइनस थ्री आई, और राइट हैंड साइड क्या गिवन थी हमें, राइट हैंड साइड गिवन थी थ्री, तो left hand side right hand side के इक्वल नहीं है क्योंकि वो माइनस थ्री है और ये right hand side plus three है, तो इसका SOLUTION नहीं है। ठीक है, इसमें कोई SOLUTION नहीं होगा। अब सेकंड ले ली हमने, जैसे सेकंड ले ली तो two x plus two is equal to four x, ऐसी लेफ्ट हैंड साइड ले लो फिर से, लेफ्ट हैंड साइड ली हमने two x plus two, x की एक्स की जगह आपने क्या रखना है, एक्स की जगह रखना है आपने फाइव, तो फाइव टू जाओगे टेन, टेन प्लस टू हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व आ गया। ऐसे ही राइट हैंड साइड ले लो, राइट हैंड साइड है हमारे पास फोर एक्स, तो वैल्यू रखो एक्स की फाइव, तो ये आ गया ट्वेंटी, तो ये भी इक्वल नहीं है, left hand side not equal to right hand side, ये भी इक्वल नहीं है, तो ये भी SOLUTION नहीं है। अब थर्ड को चेक कर लेते हैं, four x minus two is equal to three x plus three, तो लेफ्ट हैंड साइड ले लो, लेफ्ट हैंड साइड ली हमने four x minus two, x की जगह आप क्या रखोगे, फाइव रखोगे, रख दिया, तो फाइव, फोर फाइव या ट्वेंटी, ट्वेंटी माइनस टू ये आ जाएगा एटीन। ऐसी राइट हैंड साइड ले लो, राइट हैंड साइड ली हमने कितनी थी, थ्री एक्स प्लस थ्री, अब एक्स की जगह क्या रखेंगे, फाइव रखेंगे, रख दिया एक्स की जगह फाइव, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस थ्री एटीन, ये भी क्या आ गया एटीन। लेफ्ट हैंड साइड भी एटीन, राइट हैंड साइड भी एटीन, तो left hand side is equal to right hand side, यानी कि जब left hand side right hand side के इक्वल हो जाए, यानी कि यही SOLUTION है। तो हमारा आंसर क्या आ गया, ये थर्ड इक्वेशन, ठीक है, थर्ड इक्वेशन थी, वही हमारा क्या है आंसर है। इसी इक्वेशन का SOLUTION क्या है, x इक्वल टू फाइव, क्योंकि फाइव रखने से लेफ्ट हैंड साइड किसके इक्वल होगी, राइट हैंड साइड के इक्वल हो गई। तो हमारा ए पार्ट कंप्लीट हुआ। अब हम इसका देखते हैं बी पार्ट। अब बी पार्ट है answer the following question. B part का ए है, a confectioner had some boxes for burger and he bought fifty more boxes. एक दुकानदार था, उसके पास बर्गर के कुछ बॉक्सेस थे और उसने उन बॉक्सेस के अलावा फिफ्टी बॉक्सेस और ख़रीद लिए। After two days half of these boxes were used. दो दिन के बाद इनमें से हाफ बॉक्सेस यूज़ हो गए and only forty boxes were left. और कितने बॉक्सेस बचे, फोर्टी बॉक्सेस बचे। Find the number of boxes he had in the beginning. तो शुरू में उसके पास कितने बॉक्सेस थे वो हमने बताने हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको पहले भी किया था हमने, जो पहले एक्सरसाइज की थी। ऐसे क्वेश्चन में जो हमें निकालना होता है उसको हम क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। तो हमें फाइंड आउट क्या करना है, number of boxes in the beginning. तो यही हमने कर लिया, let the number of boxes in the beginning. शुरू में कितने बॉक्स थे हमारे पास, मान लो एक्स, ठीक है, तो एक्स मान लिया, शुरू में हमारे पास एक्स बॉक्स थे। अब हम लिखेंगे according to question, A T Q, according to question, short में लिख दिया मैंने। अब देखो क्या शुरू में उसके पास थे एक्स बॉक्स और उसने फिफ्टी और ख़रीद लिए, तो कितना हो जाएगा एक्स प्लस फिफ्टी, इसी में ऐड होएंगे, ठीक है। और फिर वो कह रहा है आफ्टर टू डेज, अब उसके पास बॉक्सेस कितने हैं, पचास बॉक्सेस खरीदने के बाद x plus fifty. After two days half of these boxes were use, half use हो गए, ठीक है, और and only forty boxes were left, ठीक है, और कितने बचे, फोर्टी बॉक्सेस बचे। हाफ यूज़ होने के बाद कितने बॉक्सेस बचे, फोर्टी बचे, यानी कि टोटल था हमारे पास एक्स प्लस फिफ्टी, अगर इसका हाफ कर दें तो वो किसके इक्वल आएगा, वो आएगा फोर्टी के इक्वल, ठीक है, समझ गए, यानी कि फोर्टी बचे थे ना। टोटल हमारे पास कितने बॉक्सेस हो गए थे, एक्स प्लस फिफ्टी, ठीक है, और दो दिन में कितने यूज़ हो गए, उसके हाफ यूज़ हो गए, यानी कि इतने यूज़ हो गए, हाफ यूज़ हो गए, तो बचे कितने, फोर्टी बच गए, ठीक है, इज इक्वल टू फोर्टी, यानी कि, अ, टोटल का जो हाफ है वो कितना है, फोर्टी है, ठीक है। अब इसको अगर आगे करना हो तो इसको हम अब इसको सोल्व कर सकते हैं। टू इधर डिवाइड कर रहा है, उधर जाके क्या कर देगा, मल्टीप्लाई कर देगा, तो x plus fifty is equal to forty multiply two, तो एक्स प्लस फिफ्टी, फोर्टी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा एट्टी, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, एट्टी माइनस फिफ्टी, यानी कि एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई थर्टी, तो बॉक्सेस कितने थे हमारे पास? Number of boxes in the beginning कितने थे? थर्टी बॉक्स थे, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन करना था। अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। अब इसका नेक्स्ट पार्ट है find k so that x की वैल्यू थ्री दे रखी है, is a solution of the equation. जो x is equal to three है वो इस इक्वेशन का क्या है, सॉल्यूशन है। तो बिल्कुल इजी है। तो पहले हम ये इक्वेशन लिख लेते हैं। इक्वेशन है k x plus eight is equal to x minus सात, और ये क्या है, x is equal to three इसका सोल्यूशन है। तो इसमें रख देंगे put x is equal to three in equation, इस इक्वेशन में रख देंगे x की जगह थ्री। तो k into three plus eight is equal to three minus seven. तो k की मल्टीप्लाई थ्री से होएगी तो आएगा थ्री के प्लस एट, और इधर क्या बचा, प्लस का थ्री है माइनस का सेवन है तो माइनस का फोर। अब k की वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है, k को यहीं रहने दो थ्री के को, एट इधर प्लस है उधर जाके क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस, तो माइनस का एट हो जाएगा। तो three k is equal to minus four और माइनस एट ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व। थ्री मल्टीप्लाई कर रहा है के को, उधर जाके कर देगा divide minus twelve by three, और जब डिवाइड किया गया ट्वेल्व को थ्री से तो क्या आएगा माइनस का फोर, क्योंकि माइनस था इसलिए क्या आ गया माइनस का फोर। तो ये आ गया हमारा आंसर, यही हमें फाइंड आउट करना था। अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। अब इसका सी पार्ट है, Seema had a wire of some length. Seema के पास एक वायर है, हमें नहीं पता कितनी लेंथ है उसकी। आफ्टर मेकिंग ए स्क्वायर, और फिर इस वायर से उसने स्क्वायर बना दिया और उस स्क्वायर की साइड थी four centimetre. Five centimetre wire left. Square बनाने के बाद भी उस जो वायर से उसने स्क्वायर बनाया उसके बाद भी उसके पास जो वायर थी बच गई five centimetre. Find the length of the wire Seema had. जो सीमा के पास कितनी वायर थी ये हमें फाइंड आउट करना है। तो देखें कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। सबसे पहले हमें क्या फाइंड आउट करना है, लेंथ, लेंथ ऑफ वायर। तो लेट लेंथ ऑफ वायर क्या मान ली हमने, एक्स मान ली, क्योंकि सेंटीमीटर में दे रखा है यानी कि एक्स सेंटीमीटर। अब इसने इस वायर से, मान लो ये थी वायर, ठीक है, इस वायर से उसने क्या बना दिया, एक स्क्वायर बना दिया। मान लो ये स्क्वायर उसने बना दिया, इस तरह का स्क्वायर बना दिया, जिसकी जो साइड थी फोर सेंटीमीटर थी। आपको पता है अगर स्क्वायर की साइड फोर सेंटीमीटर है, एक साइड फोर सेंटीमीटर, तो चारों साइड भी कितनी होंगी, फोर फोर होंगी, क्योंकि स्क्वायर की सभी साइड क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। तो इतना क्या लग गया उसमें, तार लगी, ठीक है, वायर लगी स्क्वायर बनाने में। कितनी लगी? Four plus four plus four plus four, यानी कि सिक्सटीन सेंटीमीटर। जितना इसका पैरीमीटर है, उतनी वायर लगी इसको बनाने में। बनाने के बाद भी मान लो यहाँ से लेके यहाँ तक लगी वायर, बनाने के बाद भी एक टुकड़ा बच गया फाइव सेंटीमीटर का। हमने बताना है कि कितनी थी वायर, उसके पास कितनी थी। तो आप लिखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो उसने क्या बनाया था भाई? स्क्वायर बनाया था। तो पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर यानी कि कितनी तार लग गई थी? शुरू में तार थी उसके पास एक्स, और तार कितनी लग गई उसकी स्क्वायर बनाने में? Four plus four plus four plus four, यानी कि सिक्सटीन तार लग गई, माइनस कर दी हमने। उसके बाद कितनी तार बच गई? तार बच गई फाइव सेंटीमीटर। तो समझ गए आप किस तरह से किया है। तो टोटल लेंथ थी एक्स, उसमें से मैंने सिक्सटीन तार उसको स्क्वायर बनाने में लग गई, फिर भी कितनी बच गई? फाइव बच गई। तो x minus sixteen is equal to five. अब आगे क्या करना है आपने, जो सिक्सटीन है माइनस हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। तो x is equal to twenty one, यानी कि length of wire, length of wire जो सीमा के पास थी वो कितनी थी शुरू में, वो थी twenty one centimetre, twenty one centimetre, ठीक है। तो यहाँ पे आप अगर ये लाइन लिखना चाहो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन से पहले पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर आप लिख सकते हो, perimeter of square, perimeter of square कितना होता है perimeter of square? Four into side, यानी कि four into four, side four थी, सिक्सटीन सेंटीमीटर तार लग गई थी, ठीक है। तो x minus sixteen is equal to five, इस तरह से ये हमारा आंसर इसका आ गया। अब इसका नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। पार्ट डी है इसका, if A is equal to bracket two A minus three and B की वैल्यू भी गिवन है five minus three A, be two algebraic expression. ये हमें दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दे रखे हैं, एक ये वाला और एक ये वाला। Such that two A plus B is equal to six, find the value of A. A की वैल्यू हमें, स्मॉल ए की वैल्यू हमें निकालनी है। तो किस तरह से करना है, हमें गिवन क्या है, हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, हमें two A plus B is equal to six, ठीक है। ये हमें एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है। इसके अलावा दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दे रखे हैं। ए की वैल्यू दे रखी है हमें टू ए माइनस थ्री और बी की वैल्यू हमें दे रखी है, कैपिटल बी की value five minus three A. इस तरह से दोनों वैल्यू हमें दे रखी हैं। अब ये जो इक्वेशन है इसमें हम पुट कर देंगे ए और बी की वैल्यू। तो ए और बी की वैल्यू पुट करेंगे, जब ए की जगह पुट करेंगे हम टू ए माइनस थ्री और बी की जगह पुट करेंगे five minus three a is equal to six, ठीक है। अब ये, अब इसको सॉल्व करेंगे हम, ब्रैकेट को खोलेंगे, टू की मल्टीप्लाई टू ए से करेंगे तो टू टू जा फोर, फोर ए आ जाएगा। टू की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, माइनस का सिक्स आ जाएगा। आगे ये प्लस है तो इसको ऐसे ही लिख देंगे, इसके आगे कुछ भी नहीं था। Five minus three a is equal to six. अब ए ए वाले इकट्ठे कर लेंगे, four a minus three a क्या रह जाएगा, four a minus three a, one a रह जाएगा। माइनस का सिक्स है और प्लस का फाइव है तो ये माइनस का वन रह जाएगा इज़ इक्वल टू सिक्स। अब वन क्या कर रहा है इधर, माइनस कर रहा है, जब इक्वल के उधर जाएगा तो क्या कर देगा, प्लस कर देगा। तो ए की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, सेवन। यही हमने फाइंड आउट करना था, यही हमारा क्या है आंसर है, हमें स्मॉल ए की वैल्यू निकालनी थी। अब इसका ई पार्ट है, check whether y is equal to one is a solution of the equation. ये हमें इक्वेशन दे रखी है, हमने चेक करना है कि y इसका सॉल्यूशन है या नहीं। तो ये हमारे हमारे पास इक्वेशन, हमने इक्वेशन लिख ली। हम इसकी लेफ़्ट हैंड साइड लेंगे और y की जगह वन पुट कर देंगे। अगर left hand side right hand side के इक्वल आती है, राइट हैंड साइड गिवन है कितनी है, ज़ीरो। अगर ज़ीरो के इक्वल आती है लेफ़्ट हैंड साइड भी y की वैल्यू रखने के बाद, तो ये हमारा आंसर क्या आ जाएगा कि सॉल्यूशन है। अगर इक्वल नहीं आती है तो सॉल्यूशन नहीं है। तो हम इसकी पहले लेफ़्ट हैंड साइड ले लेते हैं। लेफ़्ट हैंड साइड क्या है हमारे पास, one point two into three y minus four minus zero point three into two y minus six, ठीक है। ये हमारी क्या है, लेफ़्ट हैंड साइड। अब हम पुट कर देंगे, putting putting y is equal to one, one दे रखी है वैल्यू, इसमें वन पुट करेंगे तो one point two bracket three into one minus four minus zero point three two into y की जगह वन माइनस सिक्स। इसको सॉल्व करेंगे आगे, वन पॉइंट टू और ये ब्रैकेट के अंदर क्या रह जाएगा, थ्री माइनस फोर और ये ज़ीरो पॉइंट थ्री ब्रैकेट के अंदर टू की मल्टीप्लाई वन से करेंगे टू, टू माइनस सिक्स। आगे सॉल्व करेंगे, one point two into minus का फोर है और प्लस का थ्री है तो माइनस का वन आ जाएगा, फिर minus zero point three plus का टू है माइनस का सिक्स है तो माइनस का फोर आ जाएगा। अब इसको अगर आगे करते हैं तो वन पॉइंट टू की मल्टीप्लाई जब माइनस वन से होएगी तो आएगा माइनस का वन पॉइंट टू। और यहाँ पे देखो दोनों माइनस हैं, एक माइनस ये है ज़ीरो पॉइंट थ्री के साथ माइनस है और एक फोर के साथ माइनस है, तो माइनस माइनस की मल्टीप्लाई होगी प्लस। तो ज़ीरो पॉइंट थ्री को जब फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा वन पॉइंट टू। तो वन पॉइंट टू प्लस का और वन पॉइंट टू ही माइनस का, ठीक है? वन पॉइंट टू प्लस का है और वन पॉइंट टू माइनस का है तो क्या हो जाएगा ये? ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ? और राइट हैंड साइड भी हमारी क्या है? राइट हैंड साइड भी क्या है? ज़ीरो है। इसका मतलब क्या हुआ कि लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड क्या होगी? इक्वल होगी। और जब लेफ़्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल होगी, इसका मतलब क्या हुआ? आ, इसका मतलब हुआ therefore y is equal to one is a solution of the equation. ठीक है? तो इस तरह से आपने ये इसका बी पार्ट करना था। हमारा चलो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके अगले क्वेश्चन देखेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।